हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel A N success point में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम gk के मोस्ट इम्पोर्टेंट 25 क्वेश्चंस को देखेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज के वीडियो का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, किस पेय पदार्थ में विटामिन सी को छोड़कर सभी पोषक तत्व पाए जाते हैं? और फ्रेंड्स, आप लोगों को प्रत्येक क्वेश्चन के आंसर देने के लिए पाँच सेकंड का टाइम मिलेगा। तो आपका टाइम इस क्वेश्चन के लिए स्टार्ट होता है। राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए दूध। दूध ऐसा पेय पदार्थ है जिसमें विटामिन सी को छोड़कर सभी पोषक तत्व पाए जाते हैं। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। पर्यावरण छतरी के नाम से किसे जाना जाता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी ओजोन, क्योंकि ओजोन परत सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणें को रोकती है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा, ओजोन को। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। शरीर के सभी कार्यों का नियंत्रण कौन सा अंग करता है? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी मस्तिष्क, जो शरीर के सभी कार्यों का नियंत्रण करता है। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। नेफा किस राज्य का पुराना नाम है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन बी अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश का पुराना नाम नेफा है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा। चलिए आगे देखेंगे। ज्ञानपीठ पुरस्कार कब प्रारंभ किया गया? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन बी 1965। 1965 में ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रारंभ किया गया। हमारा ऑप्शन बी सही होगा। चलिए आगे देखेंगे। किस शासक ने पाटलिपुत्र का नाम पटना किया? सही आंसर है ऑप्शन ए शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी ने पाटलिपुत्र का नाम पटना किया। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए बारह। बारह जोड़े होते हैं पसलियों के मनुष्य के शरीर में। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। शेरशाह सूरी की मृत्यु कब हुई? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 22 मई 1545 में शेरशाह सूरी की मृत्यु हुई। हमारा ऑप्शन सी सही होगा, 22 मई 1545। चलिए आगे देखेंगे। गढ़वाली किस राज्य का लोक नृत्य है?
राइट आंसर है इसका ऑप्शन बी उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य का लोक नृत्य गढ़वाली है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। वृंदावन गार्डन कहाँ स्थित है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए मैसूर। मैसूर में वृंदावन गार्डन स्थित है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। और जो ये कर्नाटक राज्य में है, मैसूर कर्नाटक राज्य में है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, मैसूर में वृंदावन गार्डन है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। धुआंधार जलप्रपात किस राज्य में है? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य में धुआंधार जलप्रपात है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। और ये धुआंधार जलप्रपात नर्मदा नदी पर है, जो मध्य प्रदेश के जबलपुर के निकट स्थित यह एक सुंदर जलप्रपात है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, मध्य प्रदेश राज्य में है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन डी 12 जनवरी को मनाया जाता है। और 12 जनवरी को मनाने की एक खास वजह है, इस दिन स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था और स्वामी विवेकान-, विवेकानंद की जयंती को देश के युवाओं के नाम पर समर्पित करते हुए हर साल राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाने लगा, जो 12 जनवरी को मनाया जाता है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। नालंदा विश्वविद्यालय को किसने नष्ट किया? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए बख्तियार खिलजी। बख्तियार खिलजी ने नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट किया। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चलिए आगे देखेंगे। राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन डी 24 जनवरी। 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा, 24 जनवरी। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। शनि के उपग्रह टाइटन का रंग कैसा है? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी नारंगी रंग है। शनि के उपग्रह टाइटन का, हमारा ऑप्शन सी सही होगा, नारंगी। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। सबसे हल्का तत्व कौन सा है? सही आंसर है ऑप्शन डी हाइड्रोजन। हाइड्रोजन सबसे हल्का तत्व है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा, हाइड्रोजन। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। महाभारत का मूल नाम क्या है?
राइट आंसर होगा ऑप्शन सी जय संहिता। जय संहिता महाभारत का मूल नाम है। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। शिवाजी के राजपुरोहित कौन थे? राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए गंगा भट्ट। गंगा भट्ट शिवाजी के राजपुरोहित थे। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, गंगा भट्ट। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। लीलावती ग्रंथ का क्या विषय है? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी गणित। गणित विषय है लीलावती ग्रंथ का। हमारा ऑप्शन सी सही होगा, गणित। चलिए आगे देखेंगे। किस ग्रह को सौंदर्य का देवता कहा जाता है? सही आंसर है ऑप्शन बी शुक्र को। शुक्र ग्रह को सौंदर्य का देवता कहा जाता है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। काला झंडा किसका प्रतीक है? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए विरोध। विरोध का है काला झंडा प्रतीक। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, विरोध। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। भारत की पहली क्रिकेटर महिला अंपायर कौन थी? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी अंजलि राय। अंजलि राय भारत की पहली क्रिकेटर महिला अंपायर थी। हमारा ऑप्शन सी सही होगा, अंजलि राय। चलिए आगे देखेंगे। केंद्रीय नमक अनुसंधान कहाँ स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन ए भावनगर। भावनगर में केंद्रीय नमक अनुसंधान स्थित है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा और ये गुजरात राज्य में है भावनगर। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। किस रोग के विरुद्ध सबसे पहले टीकाकरण प्रारंभ हुआ? राइट आंसर है ऑप्शन सी चेचक। चेचक रोग के विरुद्ध सबसे पहले टीकाकरण प्रारंभ हुआ। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे और इस वीडियो का आखिरी। गौतम बुद्ध की शादी किस उम्र में हुई? राइट आंसर है इसका ऑप्शन बी सोलह वर्ष। सोलह वर्ष के उम्र में गौतम बुद्ध की शादी हुई। हमारा ऑप्शन बी सही होगा। और इनके पत्नी का नाम यशोधरा था। यशोधरा था इनकी पत्नी का नाम। और कितने वर्ष के उम्र में इनकी शादी हुई? तो सोलह वर्ष के उम्र में इनकी शादी हुई थी। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और हमारे साथ इसी तरह से बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।